नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्ण Gardening Care चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। आज की इस वीडियो में मैं आपको इस ब्यूटीफुल टर्टल वाइन के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। यदि आप अपने गार्डन में ग्रीनरी ऐड करना चाहते हो तो इस वाइन को ज़रूर लगा लीजिए। इसको creeping inch plant Bolivian Jew के नाम से भी जाना जाता है। इसका साइंटिफिक नेम है कैलिसिया रिपन्स। यदि आप अपने प्लांट्स की ज़्यादा देखभाल नहीं कर पाते हैं तो ये वाइन आपके लिए बेस्ट वाइन है, क्योंकि ये एक ज़ीरो मेंटेनेंस वाइन है जिसकी कोई भी केयर नहीं करनी होती। एक बार आप इस वाइन की छोटी सी कटिंग कहीं से भी लाकर लगा लीजिए, ये बड़ी जल्दी ही ग्रो कर जाती है और किसी भी साइज़ के कंटेनर्स में लगाने पर ये उसको पूरा भरकर उसमें फैल जाती है और फिर नीचे की ओर लटकना शुरू कर देती है। ये नीचे लटकती हुई बहुत ही सुंदर दिखाई देती है। होम डेकोरेशन के लिए ये एक बेस्ट वाइन है। इसकी स्टेम के नीचे लीफ नोड से जड़ें निकलती रहती हैं, इसलिए इस वाइन की कटिंग्स आसानी से लग जाती हैं। इस वाइन को आपको नर्सरी से लाने की आवश्यकता नहीं है। इसकी छोटी सी कटिंग भी आपको मिल जाए तो ये कुछ ही दिनों में अच्छी ग्रो कर जाती है। इस वाइन को आप हैंगिंग बास्केट्स में लगाइए, ये बहुत ही सुंदर लुक प्रोवाइड करेगी। ये जो आप वाइन देख रहे हैं, मैंने इसकी एक महीने पहले छोटी सी कटिंग लगाई थी। इस गमले में देसी वैरायटी का कलांचो लगा हुआ है। अब ये वाइन इतनी फैल गई है कि कलांचो का पौधा दिखाई भी नहीं दे रहा है। इसमें फ्लावरिंग नहीं होती। अब सर्दियों में कलांचो में बहुत सुंदर फूल खिलने वाले हैं, मगर ये वाइन इस गमले में इतनी सुंदर लग रही है कि इसको इसमें से हटाने का मन ही नहीं करता। ये वाइन बहुत ही जल्दी प्रोपगेट हो जाती है। आप चाहे जितने पॉट्स इसके तैयार कर सकते हो। ये एक इजी ग्रोइंग वाइन है। यदि फिर भी यदि आप इसको ग्रो नहीं कर पा रहे हो तो इन बातों का ध्यान रखिए। ये एक ऐसी वाइन है जो इंडोर और आउटडोर दोनों जगह ग्रो हो जाती हैं। इसको ब्राइट इनडायरेक्ट सनलाइट प्रोवाइड करें। डायरेक्ट सनलाइट में इसमें ग्रोथ कम हो जाती है। इसमें आप रोज़ पानी दे सकते हो, मगर पानी इतना ही दो जितना इसको ज़रूरत है। अधिक पानी इसके प्लांटर से बाहर निकल जाना चाहिए। इसके लिए आपको इसकी वेल ड्रेन्ड सॉइल प्रिपेयर करनी पड़ेगी। आप मेरी इस वाइन को देखिए, मैं इसमें कई बार पानी देना भूल भी जाता हूँ। एक महीने पहले मैंने इसको लगाया था। मैंने इस गमले में कोई भी खाद या फर्टिलाइज़र भी नहीं डाला है।
इस वाइन को किसी भी प्रकार के खाद या फर्टिलाइज़र की आवश्यकता नहीं होती है। बिना किसी खाद या फर्टिलाइज़र के भी इसके पत्ते कितने ग्रीनिश और चमकदार हैं। यदि आप किसी वाल को ढकना चाहते हो तो इस वाइन के चार पांच गमले वाल पर रख दीजिए। ये वाइन दीवार को पूरा ढक लेगी। इसलिए इस वाइन को होम डेकोरेशन के लिए यूज किया जाता है। इसके पत्तों पर यदि आप पानी छिड़कते रहोगे तो आप इसको किसी भी छोटे से कंटेनर में भी लगा सकते हो, क्योंकि इसके पत्तों के नीचे लीफ नोड से निकलने वाली जड़ों को पानी मिल जाएगा और ये हेल्दी बनी रहेगी। अधिक सर्दियों में ये वाइन सूख जाती है क्योंकि सर्दियों में इसका डोरमेंसी पीरियड होता है। ये वाइन गर्मियों में ही अधिक ग्रो करती है। सर्दियों में इसकी लोकेशन को चेंज करके आप इसे बचा सकते हो। इसके लिए आपको इसकी एक्स्ट्रा केयर करनी पड़ेगी। आप भी इस ब्यूटीफुल वाइन को अपने गार्डन में ज़रूर शामिल करें और अपने गार्डन को हरा भरा बनाएं। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबा लें ताकि आगे आने वाली मेरी सभी नई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको समय से मिलता रहे। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.